फिर ही मनते बाग। सब हम बात करते हैं तो काश्मीर मुद्दा है इस तरीके की ग्लोबाल एटेंशन है इस पे कुछ दिन पहले ट्राम साब ने ओभी कहा कि मुदी जी हमें कहा कि भाई आप जम्मु काश्मीर विशय पे आप हस्तव करो और इसको सुल्जाने के कोशिश करो तो इसके मतलब क्या होता है तो हमें तो स्थीती साप करना चाहिए ना सरकार की रवाया का है क्योंकि ये सरकार को हम ये भी ध्यान दिलाया कि आज आपने जम्मु काश्मीर को खंडित किये हैं बाइफर कट किये हैं लेकिन एक समय इसी सदन में नाइंटीन नाइंटीन फोर में हम लोगे रेज कर नहीं है इतना बरा बिल ला रहे हो लेकिं गुलाम काश्मिर की बारे में आप कुछ नहीं बता रहा हैं हमसे यह तो सारे आश्रति ने किया है आज भीजेवी पटे हमें क्या सिखाएंगे कैसे रहेंगे कैसे रहेंगे छोड़ दिया वो तो छोड़ दिया कोई तो उनका जी इतना बड़ा बिल लाए है उसमें कहीं पियोके की जिकर है इसमें पियोके की जिकर है इसमें पियोके की जिकर है आप दिखाओ बिल में, मैं चलेंज करता हूँ फोदी है तो, मुम्चिन है, सही मैं काल रज्यत सबा में, कौंग्रेस के नेता गला फट फट पड के ए रहे हैं कि वही लदाख के साथ क्या होगा, लदाख के साथ मैं जनना चाहता हूँ अद्धेक्श मौदे आपके मद्यम से, मैं जनना चाहता हूँ जब आप दोज़ाद में जम्मू कश्मीर के चिप मिनिस्टर से आपने वहाँ पे आज नया डिस्टिक बना है जिला चार आपने कश्मीर को दिया तो जम्मू अलों ने लड़ाई किया तो चार देना पड़ा लदाख को आपने एक डिस्टिक भी नहीं दिया क्या ये है आपका एक्वालिटी ये आपका एक्वालिटी है आज आप कहते हैं एक्वालिटी हमारे बाशा लदाखी बोटी बाशा कहते है कश्मीरी आपने लिपी ना होने से भी आपने रिकोग नेस किया एड़ केडूल में डाल दिया जम्मू के डोगरी उन्होंने अंदोलन किया तो उनको भी दे दिया लदाक के बाशा को आज तक अपने रिकोग में सिया क्या ये है आपका एक्वालिकी अजेक जी सेकुलरिजम और डेमोगरफी के बाद किया जा रहे यहां पे मैं जानना चाहता हूं जिस कश्मीरी पंडितों को आपने इस दरा 370 के मिस यूस करते हुए लाट मार के रातों राट निकाल दिया क्या ये है आपका सिकुलरिजम ये है आपका सिकुलरिजम ये है आपका सिकुलरिजम इसी दरा 370 को आपने मिस यूस करते हुए काल वेक्सवा दे रहा है घर से लदाक में पहले बहुत संक्या ज्यादा था आज मुस्लिम संक्या ज्यादा है मैं अफसोच के साथ कहना चाहता हूँ यह आपने दरा 370 को मिस यूज करके जमु कश्मीर में आपने बुदिस्ट को खतम करने के कोशिश किया यह है आपका डेमोग्रैफिक मेंटेंग यह है आपके सेकुलिरिजम अद्यक्ष महोद्या यही जिन परिवारों ने मैं नहीं कहता हूँ कि वहाँ पे शासन किया मैं कहता हूँ राज किया यही परिवारों ने 1979 में लदाक को बटवारा किया बुद्धिस मेजोरोटी के साथ ले डिस्टिक मुस्लिम मेजोरोटी के साथ करगिल डिस्टिक और हम दोनों भईयों को लड़वाया आज सा ये है आपका सिक्वेलरिजम क्या ये है आपका सिक्वेलरिजम आज करगिल के खिर कर रहे थे करगिल बंद है किसने का आपको करगिल बन दे जनने के कोशिश किजिए मैं हूँ लदाख से मैं चुन के आ रहा हूँ आप नहीं आ रहा है लदाख से आप बेठिए आप अराम से बेठिए आप बेठिए भी साथ आज तक आप लोगों ने बोला आज हमारा बोलने का मौका है बोठिए बेठिए आप मोदी चसाने बेठिए ये ये स्क्रिफ स्क्रिफ एक रोड और छोटा सा मरकेट को करगिल समझ बेठिए भी साथ अगर आपको करगिल देखना है तो जांसकार जाएए वाका मौलबेक शारगोल जाएए आरियन बेली जाएए दर्सिक गरकून देखिए सेवेंटी परसंट करगिल के एरियस जो है वहां के लोग जो है आज इस डिसिजन को वेलकम करते हैं इस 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 बिल के समर्थन करते हैं अद्देख जी आज ये वही वक्तवे दे रहा है अद्देख जी सुनिये सुनिये मौका दीजिये बोलने के सम्ता रखे मैं आज के तरह किताबें पढ़के नहीं आता हूँ लेकिन ग्राउंड की रियालिटी महसूस करके अद्देख जी करगिल में करगिल में जो आभी कह रहा है ये इनों ने फोन करके करवा रहा है उनको भी नहीं पता है वो लोग क्या कर रहे है उनको अपने भविशे के लिए सोचना चाहिए इनके जबन पे नहीं जाना चाहिए ये अपने मुफ्ट के लिए अपने हिच के लिए किसे को भी ना चाहेंगे अदेख जी बेटे बेटे सुनने के समता रखे अदेख जी आज से 66 वार्ट पहले जन संग के संसापक डॉक्टर श्यमा परसाथ मुखर जी ने 1953 में जो उन्होंने संगर्च लिया एक देश में दो विदान दो निशान और दो परदान नहीं चलेगा नहीं चलेगा और इसी के संकल्प में मैं गर्ब के साथ केता हूँ इनको नहीं पता लदाग वालों ने अभी क्या किया आज तक 2011 में आज एके रह कि हमारा जंडा जा रहा है बैसाब आपका जंडा तो लदाग वालों भारत देश का अटूट अंग बनना चाहते हैं ये है लगार क्योंकि हम मानते हैं आन देश की शान देश की देश की हम संतान है तीन रंगों से तीन रंगों से रंग तिरंगा अपनी ये पहचान अध्यक जी अध्यक जी बड़े आरणिक पंचेश एलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे और जब आपने कुर्सी के बड़े आएंगे तो पार्टिसिपेट करेंगे ग्राजूट देमोक्रेसी नहीं आने देंगे लेकिन आपने घर का रोटी चलना चाहिए एसा विचारदारा हम एकसेट स्वीकर नहीं करेंगे अध्यक जी जो कुछ लोग जो मैं बार बार दो परिवार के जिकिर कर रहा हूं ये परिवारे जो है कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा जो डिंडोरा पीट रहा है वो समाधान चाहने वालों में से नहीं है They are the parts of problem वो इस problem का इस समस्या का part बन चुके है अंध बन चुके है नशे में है वो वो आज भी समझ नहीं कि कश्मीर तो मेरा बाप का जगीर है नहीं रहा नहीं रहा नहीं है अज्यक जी मैं आंच में मैं आंच में इसको कंक्लूट करने से पहले मैं भारत सरकार को दन्यवद देना चाहता हूँ श्री नरिंदर मोदी जी को ग्रेमंत्री जी मानी नियामी चाह जी को और पूरे समयोगी डल को और जिनका डल नहीं है लेकिन इस भील के फैवर में आने वाले है उन लोगों को भी मैं लदाख पूरे लदाख के निवासियों के और से दन्यवद देना चाहता हूँ क्योंकि आज पहली बार इस भारत के इतिहास में लदाखियों के सेंटिमेंट को एस्पिरेशन को सुना जा रहा है उस लदाख के उस लदाख के जो चेईचीन के साथ पाकिस्तान के साथ सीमाए लगते हैं उस लदाख के महतवपून को समच रहे हैं इस सरकार में इस बील को हम वेलकम करते हैं और हम हम एक आंट में जो लोग अभी तक कन्फ्यूज में उनको एक रिक्वेस्ट छोटा सा करना तो देश के लिए प्यार है तो जताया करो किसी का इंतिजर मत करो गर्ब से बोलो जाए हिन अब इमान से कहो भारतिय है हम स्वाब इमान से कहो बारत मता की जाए और वर्तमें में करो इस भील का समर्थन बहुत बहुत धन्यवदर देगी माने सदश्य है माने सदश्य बहुत लंबी लोग सबाश्य तुसे आते हैं और मैं देखता हूँ सदश्य में हमेशा सार गर्वित बात केते हैं माने सदश्य मैं जानता हूँ मानिस सदर्षे बहुत लंबी लोग सभाशेत है और नोजवान होकर जब भी सदर्षे में बोलते हैं मैंने जब भी देखा अच्छा बोलते हैं ऐसे मानिस सदर्षे को सब को एप्रिशेट करना चीए थी जिर अबर स्पीकर सर्षे